अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम आपके लिए बहुत ही मज़ेदार सी और टेस्टी सी aloo tikki की रेसिपी लेकर आए हैं, जो बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची और सबसे अच्छी बात बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी होती है। और बनाना तो बहुत ही आसान है। अभी सर्दियों का मौसम है, हर किसी का मन होता है कुछ चटपटा बनाने का। तो इस सर्दियों के मौसम में इस तरीके से एकदम करारी करारी और अंदर से जूसी और वो भी मसूर के दाल वाली फीलिंग की aloo ki tikki की रेसिपी बनाइए और इन्जॉय कीजिए। और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए कि आपने ऐसी aloo ki tikki बनाई तो आपके घर की aloo ki tikki कैसी बनी। तो चलिए फिर हम अब सबसे पहले अपने किचन में चलते हैं और आपको बताते हैं कि aloo ki tikki के लिए हमें सबसे पहले किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम हाफ़ के जी आलू लेंगे और आलू को पहले बॉईल कर लेंगे। बॉईल करके इसके छिलटे उतार लेंगे। अब हम क्या करेंगे, इस तरीके का एक ग्रेटर लेंगे और इससे ग्रेट कर लेंगे। इससे जो मोटे वाला ग्रेटर होता है ना, हम उससे भी कर सकते हैं, लेकिन ग्रेटर से ही हमें ग्रेट करना है। अगर हम आलू को हाथ से मैश करेंगे तो उसमें थोड़े मोटे मोटे आलू रह जाते तो उसकी जो टिक्की है वो अच्छी नहीं बनती। तो इस तरीके से हमें ग्रेटर से ग्रेट करना है। और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। जो साइड में जो बेल बटन आता है ना, उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर अमेजिंग से वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और एक लाइक कर दीजिए, आपके एक लाइक से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और हमें लगता है हम आपको और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ दें। तो हम क्या करेंगे, जितने भी आलू है इस तरीके से ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। और फिर हमने मसूर दाल ली है, यहाँ पर हमने टू टेबल स्पून मसूर दाल ली और मसूर दाल को हमने अच्छे तरीके से वॉश कर लिया। और वॉश करने के बाद में दो घंटे पहले भिगोने के लिए हमने रख दिया था, यानी ये मसूर की दाल को दो घंटे हो चुके थे। अब इस तरीके का हम ड्रेनर लेंगे, यानी छन्नी लेंगे और इस मसूर की दाल को छान लेंगे और निथरने के लिए रख देंगे। और अब हम aloo ki tikki के अंदर की फीलिंग बनाएंगे। पहले मसूर की दाल को निथरने के लिए रख देंगे और फीलिंग बनाएंगे। फीलिंग बनाना तो बहुत ही आसान है। अब हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर हम एक पैन रखेंगे और पैन में वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और ऑयल को थोड़ा गर्म होने देंगे। और गर्म होने के बाद में हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम एकदम कम पर रखेंगे, यानी स्लो पर रखेंगे। और इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे, फिर वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और फिर हम क्या करेंगे, इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। और ये जो सारा मसाले को भूनने का प्रोसेस है ना, एकदम हमें स्लो फ्लेम पर करना है, क्योंकि हम थोड़ा भी फ्लेम फुल करेंगे तो ये सारे मसाले जल जाएंगे। फिर इसमें वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, फिर वन टीस्पून इसमें चीनी डालेंगे। अब चीनी डालना ऑप्शनल है, अगर आपको चटपटा और मीठा पसंद है तो आप डाल भी सकते हो, वरना स्किप भी कर सकते हैं। और फिर हमने इसमें नमक डाला। नमक का वही है, हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर नमक यूज़ कर सकते हैं। और इसमें फिर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे, लगभग वन टीस्पून जितना हम चाट मसाला डालेंगे। और फिर एक स्पैचुला से इसे मिक्स कर लेंगे। सिर्फ हमें मिक्स करना है, इसे हमें कोई बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है और पकाना नहीं है। और याद रखना है कि गैस की जो फ्लेम एकदम स्लो पर रखना है। अब हम क्या करेंगे, जो मसूर की दाल को हमने निथार के रखा था ना, वो इसमें डाल देंगे, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे।
इसे हम बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि मसूर के दाल के अंदर जितने भी आ, मतलब के जितना भी मसाला है ये सब मिक्स हो जाए मसूर के दाल के अंदर। और इसमें सारे मसूर के दाल में अच्छे तरीके से चटपटा और मीठा टेस्ट आ जाए। अगर आपके पास में लेमन अवेलेबल हो तो इसमें अगर हम हाफ़ लेमन डालेंगे तो और भी अच्छा टेस्ट आएगा। हमने यहाँ पर हमारे पास में लेमन अवेलेबल नहीं था तो हमने चाट मसाला ही यूज़ कर दिया। अब इसमें क्या करेंगे, वन टेबल स्पून जितना पानी डालेंगे और इस पर ढक्कन झाँक देंगे। ढक्कन झाँक के 10 से 15 मिनट तक हमें इसे पकने देना है। एकदम स्लो फ्लेम पर हम इसे पकने देंगे। इसमें आप पानी डालने की ज़रूरत नहीं, कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं। तब तक कि मसूर की दाल पकती है तब तक के हम आलू की टिक्की के अंदर सारे मसाले डालेंगे। यानी सिर्फ दो ही चीज़ें डालना है। हमने आलू को अच्छी तरीके से ग्रेटर से ग्रेट कर लिया। अब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक का वही अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक यूज़ कर सकते हैं। और फिर हम इसमें थ्री टीस्पून कॉर्नफ्लावर डालेंगे। कॉर्नफ्लावर का भी ऐसा है कि आलू पर है, अगर नए आलू है तो हमें कॉर्नफ्लावर ज़्यादा लगेगा और अगर जूने आलू है तो इसमें हमें कॉर्नफ्लावर कम लगेंगे। तो अगर देख लीजिए आपके यहाँ पर कैसा वेदर और कैसा आलू मिलते हैं। हमारे यहाँ पे नए आलू है तो हमने यहाँ पर थ्री टीस्पून कॉर्नफ्लावर डाला और इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि बैंडिंग अच्छी तरीके से हो जाए। अब हमने मिक्स कर दिया और साइड में रख दिया। अब रखने के बाद में हम क्या करेंगे, मसूर की दाल को देखेंगे। तो देखिएगा इस, इस तरीके से थोड़ी कच्ची कच्ची यानी एटी परसेंट तक के मसूर की दाल पक जानी चाहिए। सिर्फ ट्वेंटी परसेंट मसूर की दाल में थोड़ी सी कसर रहनी चाहिए ताकि जब हम इसकी आलू की टिक्की के अंदर इस मसूर की दाल की फीलिंग भरेंगे ना तो उसमें पक जाएँगे और बहुत अच्छी क्रंची क्रंची लगेंगी। अगर हम ज़्यादा गला लेंगे ना तो उसका टेस्ट नहीं आएगा। अब हम मसूर की दाल एक साइड में निकाल लेंगे और आलू का एक बाउल लेंगे। अब हमें टिक्की जितनी बनाने की उस हिसाब से हमें बाउल लेना है, छोटी बनाना है या बड़ी बनानी है। हम मीडियम साइज़ की बनाएंगे और इस तरीके की हम क्या करेंगे, हाथ से राउंड कर लेंगे और राउंड करने के बाद में इस तरीके का पेड़ा बनाएंगे और इसके अंदर फीलिंग भरेंगे। फीलिंग भरना भी हम अपने हिसाब से कम या ज़्यादा, लेकिन हमें इतनी भी ज़्यादा नहीं भरना कि जो टिक्की है ये पूरी फूट जाए। हमें थोड़ी सी लगभग वन टीस्पून जितनी, यानी जो नाश्ते वाली चम्मच होती है ना, उतनी भर के हमें फीलिंग डालना है और फिर से ऊपर से उतना ही हमें आलू का जो मिक्सचर है वो लेना है और उसकी टिक्कियाँ बनाना है और ऊपर से रख देना है और इस तरीके से हमें मिक्स करना है। अगर पानी लगाकर हाथ में हम अच्छी तरीके से टिक्कियाँ बनाएंगे ना तो बहुत अच्छी तरीके से बन जाती है और पानी लगे हुआ नहीं रहा है ना तो हाथ को थोड़ी सी टिक्कियाँ ही चिपकती है। देखिए गाइस कितनी अच्छी तरीके से टिक्कियाँ मीडियम साइज़ के हमने बनाकर रेडी कर ली है। अब हम इस तरीके से सारी टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर लेंगे और साइड में रख देंगे। अब क्या करेंगे, हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर फिर से वही पैन हमने धोकर रख दिया है और फिर उसमें हम टू टेबल स्पून ऑयल डालेंगे और ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेंगे और पैन पे पूरा ऑयल लगा लेंगे हम, क्योंकि हमें इसे शैलो फ्राई करना है, हमें ना इसे डीप फ्राई नहीं करना। और हमने अभी फ़िलहाल छः ही टिक्कियाँ बनाकर रेडी की है। हम, हमें जब भी टिक्कियाँ खाने का मन होगा, यानी आलू की टिक्की खाने का मन होगा, तो हम इसे फ्राई कर लेंगे। इस तरीके से हम छः टिक्कियाँ इसमें डाल देंगे और डालने के बाद में स्लो फ्लेम पर पकने देंगे। इसका जो प्रोसेस ये है, अगर हमें आलू की टिक्कियाँ जो है एकदम क्रंची चाहिए तो हमें इसे एकदम स्लो पर बनाना है। और अगर हम इसे जल्दी जल्दी बना लेंगे, फुल फ्लेम पर बना लेंगे तो ये जो अंदर से भी कच्ची रह जाएंगी, कॉर्नफ्लावर भी कच्चा रह जाएगा और ऊपर से जल जाएंगी। तो हम इस तरीके से आलू की टिक्की को सारे पलट देंगे और स्लो फ्लेम पर पकने देंगे। जब तक के आलू की टिक्की पकती है तब तक हम क्या करेंगे, दही लेंगे और दही को एक छन्नी से अच्छे तरीके से छान लेंगे, क्योंकि हम जो ये आलू की टिक्कियाँ हैं तो दही वाली भी बनाएंगे और सिंपल भी बनाएंगे। और फिर हम क्या करेंगे, सारे आलू की टिक्कियाँ अच्छी तरीके से पक चुकी थी तो हम इसे पलट लेंगे और पलटने के बाद में एक स्पैचुला से हम इसे प्रेस कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरीके से और भी क्रंची बन जाए। और इसके जो टिक्किया की साइज़ है तो हमें इतना प्रेस करना है कि वो जो टिक्किया है वो डबल साइज़ की हो जाए। हमें इतना प्रेस करना है, हमें बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं करना ताकि टिक्किया टूट जाए। इस तरीके से हमें प्रेस करके डबल साइज़ में हमें इस टिकिया को करना है। देखिएगा इस यहाँ पे जो टिकिया है गर्मा गर्म टिक्की बनकर रेडी है और बहुत ही क्रंची बनी है। आपको हम इसका आवाज़ भी सुनाएंगे आगे वीडियो में कि ऊपर से कितनी क्रंची और अंदर से कितनी सॉफ्ट बनी है और इसमें कलर भी कितना अच्छा आया है। आप इससे ज़्यादा भी फ्राई कर सकते हैं, एकदम गोल्डन ब्राउन भी कर सकते हैं, लेकिन हमने इस तरीके से इस टिकिया को ये किया है, समझो फ्राई किया है। अब सुनिए इसका आवाज़। अब हम क्या करेंगे, ये जो टिकिया है इसे हम अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे कटोरी पर और इस पर हम जो आलू टिक्की होती है उसकी जान यानी सारी इसमें चटनियाँ डालेंगे, यानी सॉसेस डालेंगे, जो भी हमें पसंद हो। तो हमने इस पर सबसे पहले तो हरी चटनी यानी पुदीने की चटनी डाली, फिर इसके ऊपर से जो मीठे वाली इमली की चटनी होती है ना, तो यानी इमली का सॉस वो डालेंगे। पुदीने की चटनी की तो आपको हमने रेसिपी दी हुई है, आप हमारे चैनल पर विज़िट करके देख लेना। और ऐसे हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इस पुदीने की यानी तीन से चार चटनियों की रेसिपी हम उसकी लिंक दे देंगे। आप क्या करेंगे, पुदीने की चटनी डालने के बाद में इमली की चटनी डालेंगे, ऊपर से एकदम बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे, फिर उस पर ऊपर से कटा हुआ समार डालेंगे और इसके ऊपर फिर हम सेव डालेंगे। आपको इस पर जो भी डालना है हम डाल सकते हैं, हमारे पास में छोले हो तो छोले भी डाल सकते हैं, जो भी हमें डालना है डाल सकते हैं। ऊपर से अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और हम यहाँ पे टमाटर सॉस भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो, वरना स्किप भी कर सकते हैं। ऊपर से फिर हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर भी वही हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सिंपल वाली जो टिक्की है वो रेडी। अब हम दही वाली बनाएंगे। दही वाली बनाने के लिए फिर से हम दो टिक्कियाँ लेंगे एक कटोरी में, ऊपर से प्याज डालेंगे खूब सारा, फिर खूब सारा सामान डालेंगे, फिर हरी चटनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे, लाल इमली की चटनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। फिर हम इसमें खूब सारा दही डालेंगे, क्योंकि जो दही वाली टिक्की होती है ये भी बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और सिंपल भी अच्छी लगती है। लेकिन कोई होता है ना जो कोई ऐसे भी होते हैं जो दही नहीं खाते तो हमने आपको दोनों तरीके की बनाकर बताई है। उसके ऊपर फिर से हम क्या करेंगे, थोड़ी सी हरी चटनी डालेंगे, फिर से थोड़ी सी लाल चटनी डालेंगे, फिर चाट मसाला डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, समार डालेंगे। इसके अलावा आपको अगर कोई वेजिटेबल डालना हो तो आप डाल सकते हैं, मटकी, मूंग, जो भी आपके पास में स्प्राउट हो वो भी डाल सकते हैं। तो लीजिए गाइज़, यहाँ पर हमारे दो तरीके की आलू टिक्की रेडी है। यहाँ पर दही वाली टिक्की भी है और विदाउट दही की भी हमने टिक्की बनाकर रेडी की है। आई होप गाइज़ आपको ये दोनों भी आलू टिक्की की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। साइड में जो बेल बटन आता है ना उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फिर हम अपने नेक्स्ट रेसिपी मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।